हेलो नमस्कार मैं डॉक्टर सुमनात और आपका इस यूटीब चानल पे स्वागत है दोस्तो दही भारतिय थाली का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है दही में प्रोबायोटिक और केल्शम बरपूर मातरा में होता है जो आपकी शेरीर स्वास्ते के लिए बहुत अच्छा होता है आज हम दही खाने के फाइदे देखेंगे तो शुरू करते हैं नमबर वन इम्मुनिटी पावर यानी रोग प्रतिरोधक्षमता हर रोज 50 ग्राम दही खाने से आपकी रोग प्रतिरोधक्षक्टी बढ़ती है इनमें मौझूद गुड बैक्ट्रिया इम्मुन सिस्टिम को बहतर मानाता है नमबर दो टीथ अन बोन्स दही दाद और हडियों के लिए भी बहुत फाइदेमंद होता है इनमें बरपूर मातरा में कैल्शियम और फॉस्परस होता है जब अपने शरील में कैल्शियम और फॉस्परस या विटेमिन डी की मातरा कम हो जाती है तो हडियों में ओस्टियो पोरोसिस हो जाता है यानि हडिया कमज़ोर हो जाती है जब आप आपके खाने में दही का सेवन करते हैं तो कैल्शयम, विटेमिन डी की कम तरता कम हो जाती है और आपकी हड़िया और दात मजबूत हो जाते है आपको गठिया जैसे बिमारी है तो भी आप दही का 7 कर सकती है जिसके 7 से गठिया जैसे बिमारी कम हो जाती है नमबर 3 वेट लॉस दही में प्रोबाइटिक होता है जो आपकी पेट की चर्वी पिगलाने के लिए बहुत फाइदे मंद होता है रोजाना दही के सेवन से आपके पेट की चर्वी धीरे-धीरे कम होती जाएगी जब आप दही खाते हैं तब आपको आपका पेट भरा हुआ लगता है और आपको भूक जल्दी नहीं लगती और तेजी से आपका वजन कम होने में आपको मदद मिलती है नमबर चार श्ट्रेस यानि तनाव दही खाने का सिधा संबंध दिमाक से है दही में विटामिन B टेवल जैसे तत्व होते हैं जो आपका तनाव या टेंशन कम करते हैं अगर आपको नीद नहीं आती तो रोजाना दही का सेवन करें इससे आपको रात में अच्छी नीद आ जाएगी नमबर पाँच एनरजी अगर आप खुद को बहुत थका हुआ मैसुस करते हैं तो रोजाना दही का सेवन करें दही के सेवन से शेरिर को एनर्जी मिलती है ये आपके शेरिर को हाइडरेट करता है और उर्जा प्रदान करता है चोटे बच्चों में अक्सर देखा गया है कि दाथ अच्छी तरसे नहीं निकलते जिसके वजह से उनको बार-बार दस्त होने लगता है या उल्टी होने लगती है बहुत बार ऐसा भी होता है उनका खाना ठीक तरे से हजम नहीं होता तो ऐसे बच्चों में दही के साथ शहद मिला कर जिन बच्चों के दाथ निकल रहे है उन्हें चटाना चाहिए इससे बच्चों के दाथ आसानी से निकल जाते है अगर आपको बार-बार मुँँ में छाले आ जाते है तो धही का सेवन शहत के साथ समान मात्रा में सुबह शाम करे इससे आपकी मूँ के छाले हमेशा के लिए कम हो जाएंगे